हेलो रोबोटिक गाईज आज मैं जा रहा हूँ आपको बताने कुका रोबोट के बारे में कुका रोबोट के टीच पेंडेंट की फुल डेटेल आज मैं आपको प्रवाइड करूँगा यह उसके साथ आप देख पा रहे होंगे यह एक वर्चुल स्क्रीन दखाए दे रहे हैं आपको कुका रोबोट की उसके साथ यह मैंने इनेबलिंग स्विच प्रेस किया और यह साइड में आपको कुका रोबोट का मॉडल आप देख रहे होंगे कि जो मेरा करसर है वो भी किस पे है एक टी पॉइंट पे मैंने छोड़ा हुआ है जैसे ही मैं उसको प्रेस करूँगा तो देखिए है कुछ इस तरीके की डिस्प्ले आपके सामने आएगे जिसमें T1, T2, Auto और EXT लिखा होगा T1 यूज किया जाता है Teaching Mode के लिए T2 Teaching Mode नहीं होता है उसके अंदर से प्रोग्राम रण कर सकते हैं Auto Mode में भी आपका प्रोग्राम रण कर सकते हैं और जो आपका EXT करके Auto है उसके अंदर क्या होता है Robot आपका Auto Mode में वर्क करता है अभी आप देख रहे होंगे यह कुछ एक्सिस के नेम है A1, A2, A3, A4, A5, A6 मैंने आपको भी कुछ डाइग्रामस में दिखाया तो आपने देखा होगा कि कुछ फोटोज दे रखी थी जो कि शो कर रही थी कि किस तरीके से रूबोट की एक्सिस एवन केसे बोलते है、A2 केसे बोलते है एग़ है час ही किसे,A4 केसे,A5 केसे,6 केसे तो इस तरीके से रूबोट जब हम इनकी एक्सिस को प्लस करते है प्लस मेंस फॉरवाड माइनस में बैकवर्ड A1 जो है वो X-Access के लिए है मला Base के लिए A2 उससे Upper Axis के लिए है A3 उससे थोड़ी सी Upper Axis के लिए Basically जो X यूज होता है वो Robot को Forward और Backward के लिए यूज करते है A2 यूज करते है Left और Right के लिए और A3 यूज करते है Up and Down के लिए ऐसे A4, A5 and A6 को हम यूज करते है Robot को Rotational Axis के लिए जब हमे Critical Angles बनाने होता है उन Case में उनको यूज करते है यहाँ पर आप देख पा रहोंगे कि मैं Carcers पर क्लिक करके आपको दिखा रहा हूँ Robot अभी मैं इसलिए नहीं लेके आया है यहाँ पर आपको दिखाने के लिए मैं सिर्फ आज बेसिकली Teach Pendant के Detail दे रहा हूँ जिम मैं Robot के उपर काम करेंगे हम लोग तो मैं Robot का Model भी आपके सामने लेके आऊँगा और उसकी Working आपको दिखाऊँगा तो आप देख पार होंगे पूरे Teach Pendant में कितने सारे Access है ठीक है आपने उपर दिखाऊगा Enabling Switch मैंने दिखाया आपको जो Teach Pendant रहता है उसके जास्ट आप जैसे आप पीछे उसे घुमाएंगे तो उदर क्या मिलेगा आपको एक Deadman Switch मे लेंगे तीन Deadman Switch रहते हैं उसके साइड में एक Left and Right में उसका जो Handle रहता है Center Round Color का एक उसमें भी हमारे रहता है Enabling Switch जिसे हम Deadman Switch बोलते हैं जो Servo को On करने के लिए यूज़ किया आता है ये Pencil Type का आपको एक की दिखाई दे रहा होगा उसे बोलते हैं Keyboard की जब हमें कुछ Type करना है तो उसे Press करकी Keyboard Enable कर सकते हैं उसी के Just नीचे आपको Red Color का बटन दिखाई दे रहा है उसे कहते है Stop की उसका यूज़ किया आता है एक Running Program को Stop करने के लिए फिसी के Just नीचे जब हम आते है तो है Start की Backward बटन जब Program को हमें Reverse Run कराना है तब उसको यूज़ करते हैं फिर उसके Just नीचे एक और है Start की Forward बटन उसको यूज़ करते है Program को Up Up से Down में रन कराने के लिए अब आप देख पा रहोंगे आपके डिस्पली पर यह आता है Override बटन इसको यूज़ करके हम Program की और अपने Jog की Speed को Manage कर सकते हैं आप देख पा रहोंगे A6 की नीचे जो बटन है उसे हम कहते है Program Override उसको प्रेस करके हम क्या करते हैं अपने जो Program की Speed Auto में वो जाता है या कम कर सकते हैं उसी की Just नीचे जब हम आते हैं वो है हमारा Jog Override उसको यूज़ करके हम क्या करते हैं अपने जो Moment है रोबोट के Access का उसे हम Speed को बढ़ा सकते हैं और कम भी कर सकते हैं आप देख पा रहे होंगे ओपर यह जो रोबोट का Sign बनावा कुका का इसे कहते हैं Main Menu बटन जैसे हम इसको प्रेस करते हैं तो महरपास Main Menu की Window खुल जाते हैं जहां से हम अपना रोबोट काइलिबरेट प्लस Main Program और कई सारी चीज़ हम यहां से इनेबल कर लेते हैं अब हम आते हैं Incremental Jogging Mode पर इसमें आप देख पार होगे एक है Continuous, 100mm, 10mm, 1mm यह यूज किया जाता है हमारी Individual Access के Movement के लिए कि हमें एक बार प्रेस करने पर कितनी Individual Access Movement करानी है फिर उसके बाद आते हैं हम लोग करसर Tool Base पर इसमें Tool Selection किया जाता है, Base Selection किया जाता है और Gripper Choose करना है, Pen Choose करना है, Whatever, जो भी हमारा मन करेगा वो हम Choose यहां से कर सकते हैं और अपने Program को और Better उसी तरीके से हम लोग बनाने की कोशिश करते हैं अब आप देख रहे होंगे कि एक Option आगया है हमारी Screen के सामने की यह जो एक उपर और एक नीचे की दिया हुआ है, उपर वाला जो रहता है, वो Space Mouse की बोलते हैं उसे और नीचे वाले को कहते हैं हमारा Jog Coordinate की अगर Space Mouse क्या होता है, Space Mouse रहता है, जब आपने Teach Pendant देखा होगा, उसकी साइड में एक हमार पास Rotating Tool रहता है, जिससे हम लोग Up and Down, Left, Right और मलब कि हर साइड में प्रेस करके हम अपने Jog को, Robot को और उसकी हर एक Axis को Moment करा सकते हैं तो उपर वाला जो है, वो Space Mouse के लिए है, और जो नीचे वाला Coordinate है, वो हमारा होता है Jog के लिए इसका यूज किया जाता है, यह जो हमारे A1, A2, A3, A4, A5, A6 जो Coordinate है, इन में हमें Word यूज करना है, Tool यूज करना है, Base यूज करना है, जो भी Coordinate यूज करना है, हम इसके थूरू उसे यूज कर लेते हैं तो आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं, अगली वीडियो में नई टॉपिक के साथ, अगर आपको इस वीडियो में या और भी कुकरोपिट से लेटेड कोई डाउट रहते हैं, तो आप हमें कमेट करके पूछ सकते हैं, और हमारा Instagram ID भी है, उस पर आप डिरेक्ली मैसेज कर कि परसनली भी हमसे इंटरेक्ट कर सकते हैं, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो आप उसको लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ सब्सक्राइब करें, क्योंकि जितना शेयर करो कि उतना ही नॉलेज आपको लोग को भढ़ेगा, चलि आज के लिए बस इतना ही मि